क्या फ्रेंड्स आप अपने Semesters को बिल्कुल लाइटली ले रहे हैं? क्या फ्रेंड्स आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई डीयू में आ गए, अब Semesters में मेहनत करने की क्या जरूरत है? तो क्या फ्रेंड्स आप में से बहुत लोग ये भी सोच रहे हैं कि भाई Semesters में मेहनत करने की क्या जरूरत है, सेमेस्टर के मार्क्स मैटर कहाँ करते हैं? तो फ्रेंड्स अगर आप में से कुछ लोग ऐसा सोच रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो एक आई ओपनर वीडियो साबित हो सकती है, जहां पे आप लोग जानने वाले हैं कि जब आगे जाके आप CAT एग्जाम देंगे, एम बी ए के लिए फॉर्म भरेंगे एंड जब आपका रिजल्ट आएगा एंड I I AIIMS आपको कॉल करेंगे तो वहां पे आप लोगों के लिए Semesters के मार्क्स कितने इंपॉर्टेंट होंगे। ऐसी फ्रेंड्स जब आप किसी private job for example Deloitte या ऐसी बड़ी बड़ी कंपनीज में जॉब्स के इंटरव्यू देने जाएंगे, वहां पे Semesters के मार्क्स आपके लिए कितने वैल्यू करेंगे एंड ऐसे ही किसी सरकारी एग्जाम लिखने के लिए आपके लिए सेमेस्टर के मार्क्स कितने वैल्यू करेंगे, ये आप लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, तो please watch till end and आप लोग प्लीज सब्सक्राइब करिए so that you get all semesters updates and आपको हर एक एक वेरिफिकेशन की अपडेट इस एकमात्र चैनल पे मिलती रहेगी। Please do subscribe and if this video helps you please hit the like button. Now friends सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वो स्टूडेंट्स की जो आगे जाके CAT का एग्जाम देने वाले हैं। Now friends आप में से बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई हम सीधा थर्ड ईयर में जाके CAT एग्जाम की बिल्कुल लग के मेहनत करेंगे और CAT एग्जाम में सत्तानवे, निन्यानवे परसेंटाइल लेके आएंगे एंड बढ़िया से बढ़िया इंस्टीट्यूट में like I I M, M D I Gurgaon में जाके हम लोग अपना एम बी ए कंप्लीट करके लाखों का पैकेज पाएंगे। फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा एक ट्विस्ट है। देखिए फ्रेंड्स जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं फॉर एग्जांपल एम डी आई गुड़गांव, यहाँ पे फ्रेंड्स CAT एग्जाम को सेवेंटी परसेंट वेटेज दी जाती है। वेरियस जो गवर्नमेंट फंडेड इंस्टीट्यूशंस है for example I I M Indore, Rohtak, Bangalore, इन सब जगहों पे फ्रेंड्स जो CAT का वेटेज है वो around fifty to sixty percent है। ना आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई जो next forty percent government funded institutions में है और जो रिमेनिंग थर्टी परसेंट आपका वेटेज है प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में वो किसको दिया जाता है? तो फ्रेंड्स ये वेटेज होती है आप लोगों की टेंथ के मार्क्स की, ट्वेल्थ के मार्क्स की एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपके Semesters के एग्जाम्स की, क्योंकि वही पास करके आप लोग आई आई एम्स में एंटर करने वाले हैं। तो जहां थर्टी परसेंट का वेटेज लेफ्ट होता है वहां पे फिफ्टीन परसेंट वैल्यू दी जाती है आपके Semesters के मार्क्स को, और जहां फिफ्टी परसेंट आपका रह जाता है वहां पे ट्वेंटी फाइव परसेंट वेटेज दी जाती है Semesters को एंड रिमेनिंग दी जाती है टेंथ एंड ट्वेल्थ के मार्क्स को। Now friends अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई हम Semesters में मेहनत करने के बजाय वहां पे Semesters में सेवेंटी एटी परसेंट ला के हम लोग अपना करेंगे एंड सीधा CAT एग्जाम क्रैक करके हम अच्छे आई I am में जाएंगे। फ्रेंड्स अगर आप इतनी परसेंटेज ला के अपना ड्रीम रख रहे हैं कि भाई हमको आई I am Indore या एम डी आई गुड़गांव मिलेगा, तो फ्रेंड्स आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है उनकी तरफ से आपको कॉल आए, even if you secure ninety seven to ninety nine percentile. तो आप लोगों को फ्रेंड्स अपने Semesters पे मेहनत करने की जरूरत है एंड आप लोगों को at least eight to nine C G P A के बीच में रहना पड़ेगा, जिससे आप लोग आई आई एम्स में आप लोगों को Semesters के मार्क्स में कोई दिक्कत ना आए एंड ऐसे ही आप लोग प्राइवेट जो फंडेड इंस्टीट्यूशंस है वहां पे भी आप लोगों को एम बी ए करने में उनकी तरफ से कॉल लाने में कोई दिक्कत ना हो। तो फ्रेंड्स, CAT एग्जाम के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आप लोग CAT एग्जाम की तो तैयारी करें जिसमें सिक्स टू सेवन मंथ्स लगते हैं, लेकिन आप लोगों को अपने Semesters में अपनी सी जी पी ए बहुत अच्छी रखनी पड़ेगी जिससे आप लोगों को आई I am या एम डी आई की तरफ से कॉल आने में कोई दिक्कत ना हो। तो please do focus on your semesters जिससे आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। Now friends, आप लोग अपने दो या तीन साल बाद जाके अपने प्लेसमेंट राउंड्स में इंटरव्यूज के लिए बैठने वाले हैं। Now friends, जो इंटरव्यूज होते हैं, जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां आती हैं बच्चों को रिक्रूट करने के लिए, तो दो तरीके के प्लेसमेंट राउंड वो लोग कंडक्ट कराते हैं। सबसे पहला राउंड होता है जहां पे बच्चों के लिए एक बेंचमार्क सेट कर दिया जाता है कि जिन भी बच्चों ने अपने कॉलेज टाइम में अपने Semesters में सेवन टू नाइन सी जी पी ए या सेवन टू टेन सी जी पी ए तक स्कोर किया है अपने कॉलेज में, थोड़ा टेन तो खैर मुश्किल है, लेकिन सेवन टू नाइन सी जी पी ए जिन भी बच्चों ने स्कोर किया है वो सभी हमारे कंपनी के इंटरव्यूज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो भी बच्चे सेवन सी जी पी ए से कम आए लाए हैं वो हमारे इंटरव्यू में नहीं आ सकते। तो वो सारे बच्चे जो सेवन सी जी पी ए से कम लाए हैं वो राइट थ्रू एलिमिनेट हो जाते हैं, उनको मौका ही नहीं मिलता अपनी स्किल्स दर्शा, दर्शाने का, अपना इंटरव्यू देने का। तो फ्रेंड्स, यहां से आपको पता चलता है कि आप लोगों को Semesters पे ध्यान देने की जरूरत है। एक और राउंड ऐसा होता है फ्रेंड्स जहां पे दस से बीस जॉब्स एक कंपनी लाई है और लेकिन अप्लाई करने वाले हंड्रेड टू टू हंड्रेड हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, वहां पे आप लोगों की स्किल्स चेक हो रही है, सब कुछ चेक हो रहा है, लेकिन एक जगह पे आके कंपनी ये रियलाइज करती है कि भाई हमें सिर्फ एट टू नाइन सी जी पी ए के बच्चों को लेना है, क्योंकि हमें पता चल रहा है कि भाई इन्होंने अपने कॉलेज टाइम में हार्डवर्क किया है, कंसिस्टेंसी रखी है, इसलिए इनके मार्क्स आए, तो हम इनको ही रिक्रूट करेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे बहुत सारे दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस से न्यूज आई कि बड़ी बड़ी कंपनियों ने हमारे टेस्ट तो लिए, हमारे स्किल्स टेस्ट करी, लेकिन इंटरव्यू में सिर्फ कुछ ही बच्चों को लाने आ, मतलब कुछ ही बच्चों को इंटरव्यू देने का मौका दिया जिनकी एक पर्टिकुलर सी जी पी ए से ज्यादा आई हुई थी सी जी पी ए। तो फ्रेंड्स, इसलिए आप लोगों को अगर आगे जाके किसी प्राइवेट जॉब का इंटरव्यू देना है तो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप लोग अपनी सी जी पी ए के ऊपर ध्यान दें, अपने Semesters के ऊपर ध्यान दें, जिससे आप लोग कभी भी आई I am या फिर किसी प्राइवेट जॉब में इंटरव्यू देने के लिए आप लोगों के लिए Semesters के मार्क्स हिंडर ना बने। तो आप लोगों को यहां से पता चलता है कि Semesters पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Now friends, अब हम लोग बात कर लेते हैं यू पी एस सी के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप में से बहुत लोग थोड़ा सा मेरे ऊपर गुस्सा हो रहे होंगे, थोड़ा सा हंस रहे होंगे, या फिर आप में से कुछ लोग थोड़ा क्वेश्चन कर रहे होंगे कि भाई हमने तो देखा है कि सेमेस्टर के या किसी भी चीज के मार्क्स यू पी एस सी में मैटर नहीं करते, इवन फेलियर जो बच्चे हैं वो भी आई ए एस बने, तो आप कैसे बोल सकते हो कि भाई यू पी एस सी के मतलब सेमेस्टर के मार्क्स मैटर करते हैं यू पी एस सी में। तो फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को एक डिटेल स्टोरी बताता हूं जो मैंने एक ऑथेंटिक न्यूज़पेपर में पढ़ी थी, अभी हाल ही में पढ़ी थी जब आपका यू पी एस सी मेंस का रिजल्ट आया था। तो फ्रेंड्स, एक भैया हैं जो अपने सेकेंड ईयर में हैं, उन्होंने बिल्कुल ये सोचा पड़ा था कि भाई यूपीएससी तो मुझे फोड़ना ही फोड़ना है, ठीक है, आगे जाके क्रैक कर रहे हैं और वो हार्ड कोर मेहनत करे जा रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स अपने Semesters पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे और सिर्फ पासिंग मार्क्स अपने Semesters में लाने की कोशिश कर रहे हैं। Now passing marks मैंने क्या बताया था आप लोगों को, पासिंग मार्क्स है सिर्फ चालीस परसेंट। तो वो भैया जो थे वो अपने Semesters में पैंतालीस परसेंट पचास परसेंट लाके सेटिस्फाई हो रहे थे और अपना यूपीएससी सीएसई की बिल्कुल हार्डकोर मेहनत कर रहे थे। Now friend जब वो थर्ड ईयर में आते हैं, जब उनका एग्जाम बिल्कुल पास आ रहा होता है, अभी दो सेमेस्टर बचे होते हैं और वो अपना एलिजिबिलिटी वापस से पढ़ रहे होते हैं, तो उसमें एक जगह लिखा होता है कि भाई आपको अपने ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट एटलीस्ट मार्क्स चाहिए जिससे आप अपना एग्जाम के लिए बैठ सकें। ना उनके लिए थोड़ा सा शॉकिंग था कि भाई मैं तो पचास परसेंट पैंतालीस परसेंट ला रहा था अपने सेमेस्टर में, थिंकिंग कि भाई हमारे सेमेस्टर के मार्क काउंट ही नहीं होते, लेकिन अब उनके लिए थोड़ा शॉक था। तो उन्होंने अपने थर्ड ईयर के जो बाकी जो लास्ट दो Semesters थे उनमें बहुत मेहनत करी जिससे एटलीस्ट वो अपना एग्जाम में बैठ तो सके, इंस्टेड कि अब मैं एलिजिबिलिटी कोई फुलफिल नहीं कर पा रहा। तो इसलिए फ्रेंड्स आप लोगों को भी मैं बता देता हूं कि जो यूपीएससी के सारे जो ब्रांचेस हैं, सारे जो अलग अलग तरीके के एग्जाम्स होते हैं, उसमें एक बेंचमार्क बनाया गया है कि आप लोगों को एटलीस्ट पचपन परसेंटेज लाना पड़ेगा अपने ग्रेजुएशन में, जिससे आप लोग यूपीएससी का एग्जाम दे सकें। लेकिन Semesters में तो सिर्फ चालीस परसेंट पासिंग मार्क्स हैं। तो यहां से आपको पता चलता है फ्रेंड्स कि आप लोगों को सिर्फ पास नहीं होना, आप लोगों को चलो प्राइवेट जॉब नहीं देनी, आपको सेवेंटी एटी परसेंट नहीं लाने, आपको आई I am में नहीं जाना, एटी नाइन्टी परसेंट नहीं लाना, एटलीस्ट गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं आप लोग तो आपको पचपन परसेंट मार्क्स एटलीस्ट लाने पड़ेंगे जिससे आप अपने यूपीएससी या फिर और किसी तरीके के एग्जाम में बैठ सकें। तो यहां से आपको पता चलता है फ्रेंड्स कि सरकारी जॉब में भी आप लोगों को Semesters पे थोड़ा सा ध्यान देना बहुत जरूरी है। ना फ्रेंड्स ये वीडियो बनाने की मेरी मंशा ये नहीं है कि आप लोगों को मैं बोलूं कि भाई आपको अपने कॉलेज में सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई करनी होगी, कोई एक्सपोजर कुछ नहीं करना। फ्रेंड्स ऐसे मेरे मंशा नहीं है, मैं सिर्फ आप लोगों को AWARE करने आया था कि आप लोग अपने Semesters को ये मत सोचिएगा कि भाई हम डीयू में आ गए तो Semesters में पढ़ने की क्या जरूरत है। फ्रेंड्स मैंने आपको भी सिर्फ कुछ ही चीजों के बारे में बताया है जहां पे आप लोगों के Semesters के वैल्यू होती है। एक और चीज याद है, यहाँ एस बी आई का जो एग्जाम होता है फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होगा सरकारी एग्जाम होता है एक एस बी आई का, उसमें भी आप लोगों के Semesters की वैल्यू है, वहां पे भी सेमेस्टर के मार्क्स बहुत ज्यादा काउंट किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत सारी जगह है जहां पे आप लोगों के सेमेस्टर के मार्क्स भी काउंट किए जाते हैं, तो एकदम लाइटली मत लीजिए, उसके लिए थोड़ा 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 पढ़ते रहिए। मैंने फ्रेंड्स एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था जिसमें आप में से बहुत लोगों ने अभी तक वोट नहीं किया, प्लीज जाके वोट करिए और मुझे बताइए कि क्या मुझको स्ट्रैटेजी बेस्ड एक वीडियो लानी चाहिए after discussing with my seniors and with my professors. बहुत सच में बहुत डिटेल वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊंगा, तो प्लीज कम्युनिटी पोस्ट में जाके येस या नो जरूर लिखेगा। Thank you and all the very best and don't forget to subscribe this channel.